यदि आप घर में बेल पत्र का पोदा लगाना चाहते हैं तो इससे पहले जान नहीं ये नियम कि घर में किस जगहे पर पोदा लगाना शुब होता है बेल पत्र का पेड़ घर में कौन से दिशा में लगाना चाहिए आईए जानते हैं यह पेड़ के धान में कारे से लेकर स्वास तक बेहत फायदे होते हैं घर में किसी भी पेड़ पोदे को लगाते समय बास्तू के नियमों का पालन करना चाहिए इन नियामों का पालन ना कायने से बास्तु से जुड़ी समस्या होने लगती है सिपजी को बेल पत्र बेहत पसंद है भगवान बोले नात का अभिशेक करते समय शिवलिंग पर बेल पत्र चड़ाना चाहिए इससे सारी बनुकामने पूरी होती है बास्तु सास्त्र के अनुसा घर में बेल का पौधा लगाते समय दिशा का बिसे ध्यान रखना चाहिए इस पौधे को घर की उत्तर या फिक फश्यंतिसा में लगाना शुमाना जाता है घर में बेल पत्र का पेड़ लगाना शुमाना जाता है इससे भगवान बोलेनात प्रसन्न होते हैं और भक्त पर उनकी किरपा हमेशा बनी रहती है इसके साथ ये धन धाने की भी कमी नहीं होती जिस घर में बेलपत्र का पेड़ होता है उस घर में बुरी सक्तियों का प्रविस नहीं होता इसके अलावा घर में सकारात्मक उर्जा का भी बास रहता है घर में बेल पत्र का पेड़ लगाने से मालक्ष्मी की किर्पा हमेशा बनी रहती है बेल पत्र को धन्वाले स्थान पर रखने से अरिदर्जा दूर होती है जोतिर सांस्त्रम बताया गया है कि बेलपत्र बास ही नहीं होता अगर आपको बेलपत्र नहीं मिल रही है इसी दूसरे का चड़ाया हुआ भी आप जल से धोकर अर्वित कर सकते हैं